जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल GK ADDA में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं झारखंड चौकीदार से संबंधित प्रश्न। झारखंड चौकीदार का मतलब झारखंड के किसी भी जिला में अगर चौकीदार का एग्जाम होता है तो यहाँ से प्रश्न जरूर पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आज क्लास को हम लोग शुरू करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को Subscribe कर लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ से मैं अपना फोटो को कट कर देता हूँ ताकि क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से दिख सके। आज का पहला सवाल है आपका, महेंद्र सिंह धोनी ने अपना पहला टेस्ट मैच किस देश के विरुद्ध खेला था? महेंद्र सिंह धोनी अपना पहला टेस्ट मैच किस देश के विरुद्ध खेला था? आपके चार ऑप्शन है बांग्लादेश, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और श्रीलंका। इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, क्या हो जाएगा? श्रीलंका के खिलाफ। अगला क्वेश्चन, दूसरा सवाल है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य प्रवासी पक्षी के लिए प्रसिद्ध है? आपके ऑप्शन है बिहार पक्षी अभ्यारण्य, ईचागढ़ पक्षी विहार, उसके बाद उधवा पक्षी विहार, तिलैया पक्षी विहार। आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगा? उधवा पक्षी विहार। अगला क्वेश्चन में चलते हैं। तीसरा क्वेश्चन है आपका, पंचेत जल विद्युत शक्ति गृह किस नदी पर अवस्थित है? यहाँ पे गृह होगा। पंचेत जल विद्युत शक्ति गृह किस नदी पर है? आपके ऑप्शन है स्वर्णरेखा, बराकर, कोनार, दामोदर। आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, क्या हो जाएगा? दामोदर नदी पर। अगला क्वेश्चन, चार नंबर सवाल है आपका, झारखंड की सर्वाधिक युद्धक जनजाति क्या है? आपके ऑप्शन है खरवार, संथाल जनजाति, परिया जनजाति, कोरबा जनजाति। तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, क्या हो जाएगा? खरवार जनजाति। ये आपका झारखंड की युद्धक जनजाति है। युद्धक मतलब युद्ध करने के लिए प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पाँच नंबर सवाल, एशियन रिफैक्ट्रीज लिमिटेड कहाँ अवस्थित है? आपके ऑप्शन है घाटशिला, धनबाद, रांची, बोकारो। आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, क्या हो जाएगा? घाटशिला में। अगला क्वेश्चन, तिलका मांझी को अंग्रेजों द्वारा किस वर्ष धोखे से पकड़ा गया? आपके ऑप्शन है सत्रह सौ अस्सी, अठारह सौ छप्पन, सत्रह सौ पचासी, सत्रह सौ अट्ठासी। आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगा? सत्रह सौ पचासी ईस्वी में पकड़ा गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सात नंबर सवाल है आपका, झारखंड में संथाल जनजाति के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? नीचे आपके कथन दिए गए हैं। पहला कथन देखते हैं, संथाल जनजाति का निवास क्षेत्र संथाल परगना कहलाता है, तो पहला वाला आपका सही है। दूसरा देखते हैं, संथालों को मूल निवास स्थान उड़ीसा, जहां इन्हें सावतार कहा जाता था, ये वाला आपका गलत है। इसका मूल निवास कहाँ था? पश्चिम बंगाल में था, जिन्हें सावतार कहा जा रहा था, लेकिन यहाँ पे उड़ीसा दिया, इसलिए आपका गलत हो जाएगा। नीचे में देख लेते हैं कूट का प्रयोग किया गया है, तो इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, केवल क सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आठ नंबर सवाल है आपका, कटोंग बाबा कटोंग किस विद्रोह का गीत है? आपके ऑप्शन है उलगुलान विद्रोह, संथाल विद्रोह, ताना भगत आंदोलन, सपाहोड आंदोलन। आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, क्या हो जाएगा? उलगुलान विद्रोह। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नौ नंबर सवाल है, विधानसभा का सत्र एक वर्ष में कम से कम कितनी बार आहूत किया जाना चाहिए? आपके ऑप्शन है तीन बार, पाँच बार, एक बार, दो बार। आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, क्या हो जाएगा आपका? दो बार। अगला क्वेश्चन दस नंबर क्वेश्चन है आपका, झारखंड शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख कब किया गया है? आपके ऑप्शन है सातवीं शताब्दी में, ग्यारहवीं शताब्दी में, उसके बाद नीचे आपका ऑप्शन दिया गया आपका तेरहवीं शताब्दी में, उसके बाद दसवीं शताब्दी में। इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगा? तेरहवीं शताब्दी में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्यारह नंबर सवाल है आपका, इनमें से कौन सा झारखंडी सुल्तान के नाम से जाना जाता है? आपके ऑप्शन है फिरोज शाह तुगलक, आदिल शाह द्वितीय, उसके बाद आपका शेर शाह और डी में दिया गया आपका बख्तियार खिलजी। इसका सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा? आदिल शाह द्वितीय। इसे झारखंडी सुल्तान के नाम से जाना जाता है। आप सभी के लिए एक सूचना है, जिन दोस्तों को साहिबगंज चौकीदार का कोर्स ज्वाइन करना है कर सकते हैं। चलिए दिखाते हैं आपको कोर्स किस प्रकार से मिलेगा। जैसे ही आप टेलीग्राम ऐप को खोलेंगे आपको इस तरह से आ जाए। जैसे देख सकते हैं यहाँ पे क्वेश्चन आपका अड़तीस नंबर सवाल देखिएगा, झारखंड का सबसे उत्तरी जिला क्या है? जैसे ये आपका पूछा गया था झारखंड पुलिस में। जैसे आपके ऑप्शन है गोड्डा, साहिबगंज, पाकुड़, पूर्वी सिंहभूम। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी होगा साहिबगंज। तो इसमें क्लिक करते हैं। देखिए यहाँ पे क्लिक करने पर कितना परसेंट बच्चा सही किया है, कितना गलत किया, सारा चीज़ दिखाई देगा। जैसे यहाँ पे देखिए गोड्डा पाँच परसेंट क्या था, गलत क्या था, उसके बाद सही क्या होगा आपका आंसर, जो सही होगा आपका ग्रीन कलर में हो जाए। जैसे आपका सेवेंटी एट परसेंट बच्चा सही किया है, उसके बाद पाकुड़ मारा था सात परसेंट और दस परसेंट पूर्वी सिंहभूम। अगला क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन जैसे यहाँ पे देखिएगा आप लोग, राजमहल के उदवा नाला में अंग्रेज के साथ किसने युद्ध किया था? तो इसका पहले से आपका आंसर टिक किया हुआ है क्योंकि इसका टेस्ट दे चुके हैं इसी वजह से। जैसे आपको ऑप्शन है यहाँ पे देख सकते हैं बीस परसेंट बच्चा गलत किया था, इक्कीस परसेंट बच्चा मीर कासिम मारा था और सी आंसर होगा। सी का आंसर देखिए संतावन परसेंट बच्चा सही किया है। इस तरह से आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे आपको सिलेबस के बारे में बताया गया क्या क्या रहेगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन, यहाँ पे देखो ये वाला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। संथाल परगना क्षेत्र में बहावी आंदोलन का प्रसार प्रचार किसने किया था? संथाल परगना क्षेत्र में जो बहावी आंदोलन हुआ था इसका प्रचार प्रसार किसने किया था? आपको चार ऑप्शन है जैसे देख सकते हैं, मोहम्मद हुसैन, पीर हुसैन, उसके बाद हुसैन शाह सरगी और अहमद शाह अब्दाली। तो इसका आंसर क्या होगा? जैसे मुझे पता है बी होगा तो बी में क्लिक करेंगे। इस बार आपको मैं गलती करके दिखाता हूँ, तो गलती करता हूँ मैं क्या सी में मारता हूँ, डी में मारे हम, तो डी में मारे तो क्या अहमद शाह अब्दाली मारे, तो बत, मेरा गलती हो गया। गलती होने पर आपका रेड हो जाएगा। तो देख सकते हैं तेरह परसेंट बच्चा गलती क्या है, चौबीस परसेंट बच्चा यहाँ पे सी, सी मारा था और तैंतालीस परसेंट बच्चा सही किया है। और यहाँ पे ऊपर वाला देख सकते हैं मोहम्मद हुसैन बीस परसेंट बच्चा ने सेलेक्ट किया है। यानी कितना बच्चा सही कर रहा है, कितना बच्चा गलत कर रहा है, सारा चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देगा। आपका सही होता है या फिर गलत होगा, सारा चीज़ आपको यहाँ पे दिखाई देगा। इस तरह से आपको क्वेश्चन मिल जाएगा, सारा क्वेश्चन देख सकते हैं। ठीक है, चलिए आपको दूसरा क्वेश्चन एक बार दिखाते हैं। जैसे यहाँ पर आ गया आपका संथाल विद्रोह से पूर्व हुई बैठक में संथाल विद्रोह का राजा किसे बनाया गया था? संथाल विद्रोह जो हुआ था ना संथाल परगना में, यहाँ पे हम लोग का बरहेट से शुरू हुआ था, तो इसका राजा किसे बनाया गया है? तो इसका राजा जैसे कि मुझे पता है शायद इसका राजा सिद्धू को बनाया गया था। जैसे देख, देख सकते हैं यहाँ पे सतासी परसेंट बच्चा सही किया था और कुछ परसेंट बच्चा गलत भी किया है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने देखा इस तरह का आपको कोर्स मिल जाएगा। इसका प्राइस रखा गया है मात्र 299 रुपये, जिसको ज्वाइन करना है कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए आप व्हाट्सएप नंबर दिया गया, इसमें आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं अगला सवाल को। बारह नंबर सवाल है आपका, निम्न में से किस नदी का दूसरा नाम हिरण्यवाह भी है? आपके ऑप्शन है सोन नदी, सोनरेखा नदी, शंख नदी, मोर नदी। इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, क्या हो जाएगा आपका सोन नदी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तेरह नंबर सवाल है आपका, दोपहर का भोजन माजवान किस जनजाति में कहलाता है? आपके ऑप्शन है मुंडा, संथाल, हो, भील। इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा संथाल जनजाति में। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपका, झारखंड के खिलाड़ी निजाम अली का संबंध किस खेल से है? आपके ऑप्शन है हॉकी, काइनिंग, वुशु, जिम्नास्टिक। इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी, क्या हो जाएगा काइनिंग से। यह जो आपका क्वेश्चन है यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ आपको झारखंड जीके कराया जाएगा। अगर आप साहिबगंज जिला का स्पेशल क्वेश्चन चाहते हैं उसमें आपको 400 प्लस क्वेश्चन मिल जाएगा। एक भी प्रश्न आपका साहिबगंज जिला से छूटने वाला नहीं है, तो आप कोर्स ज्वाइन कर लीजिएगा। पंद्रह नंबर सवाल है आपका, झारखंड के किस जिले में टंगस्टन सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? आपके ऑप्शन है लातेहार, पूर्वी सिंहभूम, बोकारो, हजारीबाग। इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी, क्या हो जाएगा आपका हजारीबाग। अगला क्वेश्चन, जादो पटिया पेंटिंग एक प्रकार की लोक कला है जो झारखंड के किस जिले में मुख्य रूप से लोकप्रिय है? आपके ऑप्शन है लातेहार, देवघर, दुमका, पलामू। आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगा दुमका जिले में। और यह जो पेंटिंग आपका किस जनजाति में प्रचलित है? तो याद रखना संथाल जनजाति में प्रचलित है। अगला क्वेश्चन, झारखंड लोक सेवा आयोग जेपीएससी की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगा Mary Nilima Kerketta, option number C हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अठारह नंबर सवाल है आपका, यहाँ पर ध्यान से देखिएगा, दामिन एक कोह क्या है? यहाँ पे कहा गया दामिन एक कोह क्या है। आपके ऑप्शन है जैसे यहाँ पे अंग्रेजों द्वारा दमन की एक प्रक्रिया, एक सेकेंड यहाँ से इसे मिटाते हैं, उसके बाद देखिएगा आप लोग। ए नंबर है आपका अंग्रेजों द्वारा दमन की प्रक्रिया। उसके बाद बी में कहा गया है एक ऐसी संपत्ति जो जमींदारों द्वारा दमन के रूप में पृथक रूप से प्रयुक्त की जाती है। उसके बाद सी में दिया गया आपका संथाल परगना के पूरे क्षेत्र को सरकारी संपत्ति के रूप में घोषणा। आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, याद रखिएगा दामिन को क्या है तो संथाल परगना के पूरे क्षेत्र को सरकारी संपत्ति के रूप में घोषणा, ये आपका दामिन को है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उन्नीस नंबर सवाल है आपका, उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में गठित झारखंड क्षेत्र स्वशासी परिषद का अध्यक्ष किसे बनाया गया था? आपके ऑप्शन है शिबू सोरेन, सुदेश महतो, सूर्य सिंह बेसरा, इनमें से कोई नहीं। इसका आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर ए, क्या हो जाएगा आपका? शिबू सोरेन। अगला क्वेश्चन बीस नंबर सवाल और आज का आखिरी सवाल, अन्नपूर्णा योजना के तहत प्रति व्यक्ति को कितना राशन प्रदान किया जाता है? इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है। आपके ऑप्शन क्या है यहाँ पे? बारह के जी, दस के जी, पाँच के जी, पंद्रह के जी। जिसको इसका आंसर पता नहीं है क्या कीजिएगा आप, आंसर को गूगल में सर्च करके कमेंट करके बताना है, आप उससे सीख सकते हैं, ठीक है। अगर आप नहीं जानते हैं तो क्या करना है, गूगल में सर्च करना है। अगर जानते हैं तो आप ऐसे ही कमेंट कर दीजिएगा। और जिन दोस्तों को साहिबगंज चौकीदार का कोर्स ज्वाइन करना हो कर सकते हैं, बहुत ही कम प्राइस रखा गया, मात्र दो सौ निन्यानवे रुपये। इसमें आपको लगभग साढ़े सात सौ प्लस जी के मिल जाएगा।